हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। EDUTOPPER यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि RRB NTPC 2019 जिसका एग्जाम 2020-21 में संपन्न हुआ है, उसका आंसर की तो 16 अगस्त 2021 को रिलीज हो गया है, लेकिन सीबीटी वन का रिजल्ट कब आने की संभावना है, कब प्रकाशित होगी और साथ साथ सीबीटी टू कब से होगा। तो इससे पहले हम बात करेंगे कि 2015 में जो एग्ज़ाम संपन्न हुआ था उसका एग्ज़ाम शेड्यूल क्या था, आंसर की कब आया था, कितने दिनों के बाद सीबीटी वन का रिजल्ट आ गया था, सीबीटी टू कितने दिनों के बाद हुआ था, आइए जानते हैं विस्तार से। तो बहुत सारे यूट्यूबरों ने एग्ज़ाम डेट को घोषित कर रखा है कि इस डेट को एग्ज़ाम होगी, सीबीटी वन रिजल्ट इस डेट को आएगा। एक सप्ताह पहले एक नोटिस वायरल हो रहा था जिसमें 10 सितंबर को रिजल्ट आने की तिथि थी, लेकिन वो नोटिस जो था फेक था। तो आइए जानते हैं विस्तार से कि कब 2019 का सीबीटी वन का रिजल्ट आने की संभावना है। तो एनटीपीसी 2015 की बात कर लेते हैं तो एनटीपीसी सीबीटी वन 2015 का जो नोटिफिकेशन था वो 15 में ही आया था, 2015 में ही। लेकिन जो एग्ज़ाम जो उसका हुआ था एनटीपीसी सीबीटी वन 2015 का, तो मार्च 28 2016 से लेकर मई 3 2016 तक एग्जाम जो उसका संपन्न हुआ था। अगर आंसर की की बात किया जाए तो आंसर की उसका रिलीज हुआ था एनटीपीसी 2015 के, तो अगस्त 12 2016 को रिलीज हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी हम न्यूज लाते हैं एथेंटिक लाते हैं। तो the RRB NTPC recruitment first stage CBT was held March 28 2016 to May 3 2016। The NTPC exam question paper and answer key were out on August 12 2016 को, यानी अगस्त 12 को 2016 को एनटीपीसी सीबीटी वन का आंसर किया गया था। अब जानते हैं कि आंसर की आने के कितने दिनों के बाद रिजल्ट घोषित हुआ था। तो आपका जो एनटीपीसी 2015 का सीबीटी वन का जो रिजल्ट डेट था वो 7 दिसंबर 2016 को प्रकाशित हुआ था। तो यहाँ से आंसर की और रिजल्ट डेट में अगर बात किया जाए तो चार महीने का लगभग अंतर है। अब बात करते हैं कि सीबीटी वन दो हज़ार सी बी टी वन के रिजल्ट घोषित हो जाने के बाद कितने दिनों के बाद सी बी टी टू दो हज़ार पंद्रह में स्टार्ट हुआ था। तो इस तरीका से देखा जाए तो एनटीपीसी दो हज़ार पंद्रह C B T two exam date start from सत्रह जनवरी, यानी यहाँ पर अंतर देखा जाए तो लगभग एक महीने के कुछ दिन बाद ही सीबीटी टू स्टार्ट हो गया था। तो इस तरीका से इसमें भी होगा, जैसे ही सीबीटी वन रिजल्ट आएगा एक महीने के बाद सीबीटी टू आपका शुरू हो जाएगा। तो अब जब बात करते हैं दो हज़ार उन्नीस के RRB NTPC की, तो एग्जाम डेट आपका जो था 28 दिसंबर से लेकर 31 जुलाई तक चला था, यहाँ पर 31 जुलाई तक चला था। और RRB NTPC सीबीटी जो वन आंसर की जो रिलीज हुआ था वो आपको हुआ था 16 अगस्त 2021 को रिलीज हुआ था।
सोलह अगस्त 2021 को रिलीज हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल कि view the question paper response and answer की सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस आठ बजे से और क्लोजिंग द तेईस अगस्त 2021 को closing the view of question paper and objection raising and payment window. तो इस तरीक़ा से तेईस आठ तक जो वेबसाइट खुला था आप देख सकते थे और क्वेश्चन को रेज कर सकते थे, जो क्वेश्चन क्या गलत है क्या सही है। अब इसके बाद आपका फाइनल या रिवाइज्ड आंसर की आएगा। इसके बाद क्या आएगा तो फाइनल या रिवाइज्ड आंसर की आएगा, तब ही आपको एनटीपीसी 2019 का सीबीटी वन का रिजल्ट घोषित होगा। तो आपको इस प्रोसेस को पूरा करने में लगभग अभी फाइनल रिवाइज आंसर की नहीं आया है और फाइनल आंसर रिवाइज की के बाद ही आपका आंसर रिजल्ट आपका घोषित होगा। तो लगभग इस प्रक्रिया को संपन्न करने में लगभग दो या तीन माह लग जाएंगे। तो अगस्त से आप लोग जोड़ सकते हैं, अक्टूबर, सितंबर लास्ट या अक्टूबर फर्स्ट वीक में रिजल्ट आपका घोषित होने की संभावना है। इससे ज़्यादा लेट भी हो सकता है। अतः आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग ऐसे भ्रम में ना रहें, भ्रम को न पालें। आप लोग सी बी टी टू की तैयारी बिल्कुल मन से करते रहिए और रिजल्ट तो आपका आएगा ही आएगा, जब आ जाए। अभी प्रोसेस है, अभी फाइनल आंसर की के बाद ही आपका रिजल्ट आने की संभावना है। और बहुत सारे यूट्यूबरों ने तो धमाल मचा रखा है यूट्यूब पर, ये ये रिजल्ट घोषित हो गई, ये यहाँ इस तारीख को आने वाला है। ऐसे भ्रमों में ना रहें, बिल्कुल ना रहें। आप लोग सी बी टी टू की तैयारी करते रहिए। और हाँ, आप लोगों से एक निवेदन है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक तथा शेयर कीजिए और हम आप लोगों को ऐसे ही खबरें लाते रहेंगे जो फ़ायदेमंद हो। और जैसे ही आपका सी बी टी वन का रिजल्ट आ जाएगा, जैसे ही आपका सी बी टी वन का रिजल्ट घोषित हो जाएगा, उसके एक महीने के बाद ही आपका सी बी टी टू एग्ज़ाम की तैयार आपको लेना टी सी एस पर जो ले रहा है, जो कंपनी है, वो आपको जल्द ही सी बी टी टू का एग्ज़ाम कराना शुरू कर देगी। इस तरीक़ा से आप लोग सी बी टी टू की जिसका अच्छा नंबर आ रहा है, वो आप लोग सी बी टी टू की तैयारी में आप लोग बिल्कुल मन से लगे रहिए, क्योंकि अब की बार सी बी टी टू निकालना ही निकालना है। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगले कड़ी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।